डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, पहली बार जारी हुई महाभूकंप चेतावनी। बीते दिनों दक्षिणी जापान के क्यूशु द्वीप पर 7.1 तीव्रता का भूकंप आया था, जिसके बाद सुनामी के लिए चेतावनी जारी की गई थी। इसके बाद जापान की मौसम विज्ञान एजेंसी ने पहली बार महाभूकंप चेतावनी जारी की है। इस महाभूकंप चेतावनी में कहा गया है कि नानकाई गर्त में तेज भूकंप और बड़ी सुनामी की संभावना सामान्य से अधिक है। इस महाभूकंप चेतावनी का मतलब यह नहीं है कि विशिष्ट अवधि के दौरान निश्चित रूप से कोई बड़ा भूकंप आएगा। चलिए अब जानते हैं नानकाई गर्त के बारे में। यह जापान के दक्षिण पश्चिमी प्रशांत तट पर मौजूद है। यह समुद्र में पानी के नीचे का एक सबडक्शन जोन है। बता दें कि सबडक्शन जोन वह क्षेत्र होता है जहां टेक्टोनिक प्लेटें एक दूसरे से टकराती हैं और भारी प्लेट दूसरी प्लेट के नीचे खिसक जाती है। यहाँ यूरेशियन प्लेट फिलीपीन सागर प्लेट से टकराती है, जिससे फिलीपीन सागर प्लेट पृथ्वी के मेंटल में चली जाती है। इससे इन प्लेटों के मध्य टेक्टोनिक तनाव उत्पन्न होता है, जो एक महाभूकंप का कारण बन सकता है। इसका विस्तार लगभग 900 किलोमीटर लंबे क्षेत्र में है। इसमें लगभग हर 100 से 150 वर्षों में बड़े भूकंप आते हैं। गौरतलब है कि जापान की भूकंप अनुसंधान समिति ने कहा कि अगले 30 वर्षों में यहाँ 8 से 9 तीव्रता का अगला महाभूकंप आने की लगभग 70% संभावना है। साथ ही जापान की मौसम विज्ञान एजेंसी ने कहा कि यह अलर्ट सिर्फ एक चेतावनी थी, भविष्यवाणी नहीं है। चलिए अब जानते हैं जापान में भूकंप आने के कारण। यह द्वीपीय राष्ट्र पैसिफिक रिंग ऑफ फायर पर स्थित है, जो दुनिया की सबसे सक्रिय भूकंप टेक्टोनिक बेल्ट है। इस रिंग ऑफ फायर के भीतर प्रशांत प्लेट, यूरेशियन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियाई प्लेट सहित कई टेक्टोनिक प्लेट हैं, जिससे भूकंप, ज्वालामुखी विस्फोट और सुनामी आती है। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। नानकाई गर्त के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह जापान के दक्षिणी पश्चिमी प्रशांत तट पर मौजूद है। दो, इसमें लगभग हर 100 से 150 वर्षों में बड़े भूकंप आते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।